हेलो फ्रेंड जोतिक रेशन में आपका स्वागत है चब को जैशी किष्णा रादे रादे ये देखिए हमने दो नंबर के और तीन नंबर के काना जी के लिए ये ड्रेस बनाई है ये बहुत बड़ा हमने नहीं बनाया है और ये हमने तोपी बना दी है इनकी उपर कॉंपू लगा दिया है आशा है आप लोगों को अच्छा लगा होगा और यह हमने देखिए प्लत लगा दी आप यह साइड आगे रखना चाहे तो इस साइड में घुमा दीजिए तो आगे बानने वारा आगे इदा रखी है यह मैं इनकी पट्टी बना दिया आगे से पूरा खुर इसके साथ क्या है कि कोई किसी भी चीज की जुरूरत लेंगे आप इस तरह बेल्ट लगा देंगे तो उनको असानी से आजाए तो आशा है आप लोगों को अच्छा लगा होगा आप हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें वैल आइकान दवा दे ताकि हमारी अगे बेबी सोफ्ट भूली है और यहां पर हमने देखेंगे नौब नमबर की इस तरह ने लेल हुए तो चल्वे पहले फंदे रालने के लिए हम इस तरह से यहां पे इतना थगा छोड़ेंगे और इस तरह से हम चाहे तो आप दिखें इस तरह रखेंगे यहां से आप ब मैं पपकड़ा दे लंगे चाहें अब हमारी पास पपाश करने वादा नहीं हम इस तरहwhy देखें फंदे भी हम इस तरह डालेंगे कि ना हम ज्यादा लूज हो और ना ही ज्यादा टाइट हो इस तरह से यह दिखें असानी से सरकते रहें अभी हम इसमें 25 फंदे डाल लेंगे कि इस तरह हमने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो 10 11 12 24 25 फंदे हम ने यहां डाल दी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा 15 16 17 19 20 22 23 24 25 फंदे डालने के बाद आप गिने जरूर अब हम क्या करें यहां पर इस तरह यह दागे की गांट लगा देंगे इससे क्या होता है कि जब हम पहला फंदा बनाते हैं तो लूज नहीं होता है यह तो अक्सर पहला फंदा लूज हो जाता है अब हम यहां पर इस पहले हम उल्टी डालें पहला फंदा मैंसे उतार लेंगे अब महर पास यह जो पंदा है जो हमने घर डालने उस जो एक्स्ट्रा है महर पास उसको हम इस तरह पकड़ लेंगे इस तरह से आगे करते जाएंगी और इसको हम बना लेगे इस तरह हम कि तीन पंदे बने चार बनाएं पांच हो गए शे हो गए साथ इतने बना लिए बाके हम धागा कैंची से कार देंगे और यह हम पूरी स्लाई उल्टी उल्टी बना लेंगे देखे लास्ट में आ गए यह हमने सारी सलाई उल्टी डाल दे अब यह साइड में मारा सीधा आ गया पहला पंदा हम इस तरह सीधा बनाएंगे पहला पंदा हम बीन बुने उतारेंगे उसके बाद दो फंदे हम इस तरह उल्टे बनाएंगे उसके बाद सारे पंदे हम इस तरह सीधे सीधे बुन लेंगे कि मारा पास लास्ट में तीन फंदे बचे अब दो फंदे हम इस तरह उल्टा बना लेंगे और लास्ट का फंदा सीधी सलाई है इसलिए हम सीधा बना लेंगे अब तीसरी सलाई हम सारी उल्टी बनाएंगे इस तरह पूरी सलाई हम उल्टी बना लेंगे अब हम सीधे साइड दाले एक ऑल्टी डाली फिर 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 उल्टी डाली अब हम यहां पर पहला पंदा उठा लेंगे बीना बुना रही और दो फंदे हम उल्टा डलेंगे उसके बाद हम हर फंदे में एक का दो फंदा कर देंगे इस तरह से हम एक फंदा बनाया उसको निकालेंगे नहीं उसी में हम दूसरा फंदा पुन देंगे तीसरा फंदा उसके बाद यह दिखी हमने फंदा बनाया लेकिन निकाला नहीं है दूसरी साइड में हमने फिर से बुन दिया उसके बाद फिर से एक और सीधव भूल दिया है इस तरह हम सारे पंद यह जो हमने आगे और पीछे दो दो टे चोड़े हैं कि इसको छोड़के हम और पूरी उल्टी बना नहींगे यह तरह बना कर दिखाते हैं धीतार अब एक एक बांदा कर दिया है लास्ट के जो दो फंदे हैं उल्टे उसको हम उल्टा बुनेंगे और यह हम सीधा बुनेंगे उल्टी स्लाई हम ऐसे उल्टी बनाएंगे लास्ट वाला हम उल्टा बुनेंगे दिके हम सीधी स्लाई आ गए यहां पर हमारे सारे फंदे डबल हो गए अब हम फिर से प्हला बिनाभुने उतारेंगे और दो सन्दे उल्टे बनाएंगे। अ मां वापस फिर इसको इश्का लिए अब हो मुझे अभन हम फिर से एक संद्ध का दो कुई ख्री में और यहां पर हम दो संदे यहां में जरूर invoon यह तरह हम पूरी भी की दो हम ठोलेंगे आप 20 में एक वरista OF खारा लेगा फिर दो आप एक एक हमने बढ़ा के उसके रहां यह पूरी श्लाइब बना लेंगे और इसा पूरी बनाएंगे परफ के दो फंदर हम हुआ हम एक है पर बनाएंगे कर दिए एक और लास वारा सीध बीवना इस तरह दिखी पहले हमने हर फंदे पे डवल कर दिया था एक का दो बना है उसके बाद व्यव्य हैं कि अगली से उल्ड़ी स्रै या हमने प्लें डाली और शीदी से लाई में हर दो फंदे के बाद हमने एक पंदा बढ़ा दिया इस तरह देखेंगे मार पास एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठरा उन्निस बीस एकिस बाइस देश चौविस परचीश चब्रिस तरकाइस एठाइस फंदें हमारे पास हो गए अब हम सारी स्लाइए उल्टी ड सिखाते हैं कि क्या करेंगे कि हमने यहां पर आठ सलाई प्लेन बरा लिए पहले हमने एक का दो दो किया था बाद में दो दो छोड़के तीसरे में हमने एक का दो किया था इस तरह मार पास 56 फंदे हो गये थे साइड़ों हमने दो दो पट्टी के लिए दिखी दोनों यहां पर इसको हम यसी रहने देंगे काटेंगे नहीं इस तरह से हम इस तरह टाइट पकड़ लेंगे और इसको हम डबल करके इसे बन दो फंदे बने यह नहीं कि आपको दो का चार बनाना यह हमारे दो ही रहेंगे इसको यह कि धागा हमारा बाहर निकले ने इसके लिए हम इसको दो को कठ्था पुंधे एस तरह देखें दो सिलाई हम ग्रीन के बनाएंगे कि छो प्रीम इस तरह हमस्त हमने दो राही ने ग्रीन की डालने का अब हम यहां पर यलो कलर का कड़ देंगी अब हम सिर्फ ग्रीन से बनाएंगे अब हम देखिए पहले इस तरह हम यह पूरी सीधी सीधी डालेंगे और यह वाला जो हमारे पास धागा है उसको हम कि इसको हम इस तरह साथ साथ लेते जाएंगे जो एक्स्ट्र होगा बाद में हम उसको काट देए इस तरह हम पूरी स्लाई यह वाली सीधी बना लेगा अम निधागा सारा अंदर कर दिया अब यह पूरी स्लाई रही हम ग्री लास्ट तर ग्लास्ट में हमने उर्टा बुंदिया देखिए इस तरह हमारा जो हम आठ आप वार्टर हो गया आप हम यहां पर फंदे घटा देंगे इस तरह हम दूसरा अपने इसाब से दो काई करना चाहें वह भी कर सकते हैं यहां पर फंदे भी हमको टाइट नहीं घटाने हैं तो कि नीचे का घेर का है अगर हम बहुत घटा देंगे थोड़ा भी घटा देंगे तो नीचे से घेर जो एक अधा हो जाएगा फंदे घटाने हैं इस तरह अगर आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो हमने यह दो पीली और दो हरी डाली है आप इस जगा तीन चार जाल सकते हैं और हमने 25 फंदे डाले थे यह हमारे एक और दो नंबर के काना जी को आएगा अगर आप तीन और चार के काना जी का बनाना चाहते हैं तो आप यहां पर 25 की साथ नमबर होएगा तो साथ पंदे एक्स्ट्रा और रख देंगे इसी तरह हम कि अगर हमारे कि अगर है कि अगर है कि अगर है कि सारे फंदे घटा गी इस तरह से हमारी काना जी की डैस का घेर बन गया है कि अगर है कि अगर हम यहां से इसको इदर से निकाल के यहां से धागा काट देंगे कि अगर इसको हम अच्छे से अंदर कर देंगे क्रोशे से कर दीजिए चाहे से लाई से कर दीजिए चाहे सुई से कर दीजिए इस तरह यह हमारा जो भेर है वो तेयार होगा, आप यहां पर चोली बनाएंगे करें हम है। कि यह जो हमारे पास कि यह जो हमारे पास हमने उपर-उपर किनारिय इसमें एक-एक में हम एक-एक फंदा उठा लेंगे यहां से हम क्या करेंगी इसको पहले हम पहले वाले को इस तरह उठाएंगे इस तरह से पकर के हम एक-एक में हम एक-एक फंदा ले लेंगे है कि प्रेंदों है इसलाइं बीना बुनें उठारने का यह फैदा होता है हम केंको फन्देव गार्रावड़ा हुचाने में और देखने में बहुत सुन्दर लगता है और उठाने में भी बहुत हाग से तो फंदे उठाने में थोड़ी सी मुल्क्छ लग भी यह साइगे इस तरह से आजाती है तो देखने में सुन्दर लगता है कि और और ये फंदे उठाने हों तो फंदे उठाने में असानी रहती है इसलिए अब सम्म स्टार्टिंग का चाहे विए कृमुत तो वाइन ऊटारें उसको थे अभानीस उतारीं सिधसे चाहिए सब्सक्राइब बिन पूने रखें और उल्टी जलाई इस तरह हमने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, यह हमने बाइस फंदे उठा लिए अब हम इस तरह पहला फंदा बिना बूर में उता रहेंगे और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे इस तरह हम चार सलाई बना लेंगी दो, यहां भी हम एक और डो, लिए बना लेंगेchen के बाकी संदे हम इसी कि इसी तरह सीधे बनाएंगे और जो लास्ट के दो फंदे हैं उसको भी हम इसी तरह उल्टा बनाएंगे कि बाखी पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे हमने यहां पर चार सलाई चोली की डाल दे अब हम बनाएंगे बाख के लिए पहला फंद ऐसे उतार लिया और दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे मारे पास तीन फंदे हो गए चार पांच और छे टोटल हमने छे फंदे गिन ले दो चार छे छे फंदे बना ले अब हम यहां पर यहां पर हम एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ के नो दस दस फंदे हमने यहां पर बढ़ा दिए अब हम फिरसे दस फंदे बनाएंगे एक कि दो कि दीन कि चार कि पांच चे साथ आठ नो तस इस एर मार पार देखी दो चार छे चे फंदे ले इदे भी हमने चे छोड़े तीन और 3-6 इधर भी 6 रहेंगे बीच में हमने 10 बना दिये अब हम फिर इसी तरह 10 पंदे बढ़ा देंगे 1, 2, 3 आपको बहुत ज्यादा धिले नहीं डालने हैं 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ये 10 पंदे हमने सीधे बना दिये बढ़ा दिये अब हम एक, 2, 3 पंदे डाले और 2 पंदे की हम यह हमारी पट्टे वह इसी तरह चलती जाएगे हमने लास्ट का सीधा बना दिया अभी हम उल्टा करेंगे उल्टी साइब पहला फंदा बीना बूने उता रहेंगे और बाकी 5 पंदे हम बून लेंगे देखे तीन, चार, पांच, और एक 6 पंदे हमने बनाए थे 6 पंदे अब हम यह उल्टे उल्टे बून लेंगे एक, सारे जो हैं हम सारी सलाई उल्टा ही बूनेंगे इस तरह थोड़ा सा इसको बनाने में पहली सलाई में थोड़ा सा लगता है बाद में नॉर्मल हो जाते हैं कि इस तरह थोड़ा धिला कर लेंगे और फिर इस तरह उसको उल्टा हम बना लेंगे कि इस पहली सलाई में थोड़ी सी प्रोब्लम होती है बाद में नॉर्मल फंदे बन जाते हैं अब हम बाकी जो फंदे उसको इसी तरह उल्टा बना लेंगे कि अब हमने बीच के दस बंदे बना दी अब हम इसी तरह हम यह भी पंदे जो है इसको भी हम इसी तरह उल्टा बना लेंगे कि इसको कच्छा दांका बोलते हैं यह कच्छा घर है पके नहीं है यह को कि सिंगल सिंगल से आधे से बने हुए है कि इस तरह से हम इसको थोड़ा सा धिला कर लिए कि थोड़ा सा धिला करने से क्या असानी से से लाई उसके अंदर चली जाती है कि हमने बाकी हम सारी पंदे उसी तरह नौर्मली उल्टा उल्टा बुन लेंगे कि यह हमारा कि यह हमारे करना जी की ड्रेस की बाहें हो गए अब हम यहां पर ग्रीन कलर लगाएंगे पहला पंदा में बिल ले है क्योंकि हमको धागा लगाना है अब हम इसको पीले को हम थोड़ा सा खींच लेंगे अब हम इसको भी डवल बना देंगे ताकि हमारा धागा अंदर पका हो जाए इसको हम अब हम उल्टे फंदे बनाएंगे एप और दो कि यह बाला धागा हम पीछे करके बाकी हम सारी सलाई इसी तरह सीदी सीदी बना लें यह जो धागा है इसको हम इस तरह पकड़ेंगे जहां तक जाएगा वहां तक हम इसको पकड़ेंगे अर迎 premises सीधी और एक सलाई उल्टी बना लें तो वित गुदश्व को दिखाते हूं में हम wine question की डालेंगे और थोसव जेट यहएलो की डालेंगे तो हम यह बनागे फिर दिखाते आपको करीं के दो सलाई कुलर के दो सलाई कि हम यहां से दो सफलाय डालने हैं हमने दिशिक हे एक मुलेते दो डालेंगे दो डालेंगे ब swornदेंगे । और 2 सीदह बनाएंगी और यहां पर दो का एक कर देगे इस तरह हम सारी सलाई पीले रंग से इस तरह बनाएंगे दो सीद्च बनेंगे और पीसरे कर चोथ्य को एक कर देंगे और यह हमने ढो कंऊ करती है हुआ फिर हमने यहाँ दो बना दिये गए दो फिर यहां दो का ए 멱 इसी तरह हम सारी शलाइए बनागे और फॉरह बनाये गष्षा कि अमने स्वस्कुन है हां में डो गरद में अब बड़ाएंगे इसी तरह हम पूरी सलाई बना नयगे है लिए कि अग्वाइब कर देंगे अब यहां से यल्लो कलर का दागा काट देंगे अब हम जहां ग्रीन कलर के दागे से आगे बनाएंगे इसको हम कि इस तरह से इसको पकड़ेंगे एक दागा सीधा बनाएंगे फिर हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे एक और दो उसके बाद हम यहां पर दो का एक कर देंगे इसको यहां इस तरह ले ले लेंगे पकड़ते जाएंगे धागे को अब हम सारे फंदे इस तरह से दो का एक करते जाएंगे इस तरफ पकड़ नेंगे तकि वारा धाग़ अंदर की साईर में को ज़ें फिर से दो को एक किया कि अब फिर से दो का हमने इसको इदर लिया और दो का एक करते इस तरह हम सारे पंदें देखे दो का एक-एक कर देंगे लास्ट के हमारे पास तीन फंदे बचे इसको भी हम उल्टे के उल्टे ही बुनेंगे यह लास्ट का सीधा इस तरह हमारे पास एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ 19 फंदे राएंगे अब हम यह से लाइपूरी उल्टी बनाएंगे कि बनाके दिखाते हैं अब हम इसको कि यह सारे फंदे घटा देंगे कि अब इसको बहुत ज्यादा धिला नहीं बंद करेंगे थोड़ा ठीक हाथ ही रखेंगे पूरे फंदे घटा लें फिर आप लोगों को दिखाते हैं कि इस तरह हम पूरे फंदे घटा लेंगे कि इस तरह हमने कि सारे फंदे घटा दिए इस तरह से हमारी यह काना जी की दैस तियार हो गए यहां पर हम यहां पर दागे को काट देंगे अब हम क्या करेंगे क्रोश्य से यहां गरीन धागे से यहां से स्टार्ट करेंगे गरीन धागे से इसकी वीडिंग करेंगे अब करेंगे सिर्फ हम किनारे किनारे पर ही इसकी बांग किनारे पर ही बीडिंग करेंगे इस तरह से इसको हम पकड़के तो डबल को भी कर देंगे ताकि मारे जो धागा है वह बाहर नहीं यहां से चैन बनाएं और साथवाओं में ज्वाय इसद्राइए सिंगल करोशिय किनारे किनारे बनाते यह एक प्रशेक में हम एक-एक सिंगल क्रोश्य बना रहेंगे इस तरह ना कुछ चेन डालेंगे ना कुछ थोड़ा बस हाथ हलका सा टाइट रखेंगे ताकि जो बाह है वह ज्यादा धीली नी हो जाए है लास्ट मेल और यहां पर हम इस तरह से यहां लास्ट में इस तरह निकालके इस तरह यह हमारी बांकी बीदिंग होगी इस तरह हमारी काना जी की दर्थ तयार होगे इसको हम इस तरह रखेंगे तो बड़े आराम से इस तरह से आ जाएगे अब हम इनकी टोपी बनाएंगे अब टोपी के लिए हम यहां पर इसके ग्रीन कलर से लिखें भी हम टोपी बनाएंगे टोपी के लिए हमने यलो कलर का दागा लिए इसमें भी हम छे फंदे बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच छे फंदे हमने लिए अब हम इसको उल्टा उल्टा बनेंगे इस तरह लेंगे एक इसको पर से ले लेंगे दो इस तरह हम छे के छे फंदे में यह धागा लेके बाकी हम कारते हम अब यहां पर हम जो हमारे पास एक्स्रा दागा उसको उनकारते हम हमारे बाद छे दागे अब हम क्या करेंगे पहला पंदा उतार लेंगे और बाकी चार बचे चार के हम डबल कर लेंगे कि एक का डबल किया दो कि तीन है चार का हमने डबल डबल बना दिया है जो छे के हमारे पर दस जागे हो गया है क्योंकि दो हमने आज पास वाले पहला और लास्ट हमने बिना बढ़ाय किया था अब पहला पंदा ऐसे उतारेंगे इसको उटा बनाएंगे इस तरह यह हमारे पास शे के दस फंदे मुझे अब हम फिर से सब को दो दो करेंगे इस तरह हम जब तक हमारा देखेंगे कि काना जी का सिर्व बराबर नहीं आ रहा तब तक हम इसी तरह बढ़ाते जाएंगे। एक एका दो दो करते जाएंगे। इस तरह उल्टी सलाई हम पूरी उल्टी प्लेन डाल लेंगे। कि अब गुए कि अब हमने दो सलाई हमें में सारे दागे डबल डबल कर चेफ हम डाले थे एक आगे का पीछे का छोड़के डबल किये उसके बाद उसके बाद फिर डबल किये। अब हम ग्रीन कलर का धागा यहां लगाएंगे। यहां पे गिरीन कलर का धागा लगा के अब हम पहला फंद ऐसी उखा लिए यह के दो फंदे उखा लिए बना लिए अब तीसरे में हम एक का दो करेंगे एक सीधा बना लेंगे दूसरा और तीसरा और चौथे में एक का हम दो बनाएंगे हर तीन के बाद एक का हम जिए यहां भी एक एक दो तीन बना है उसके बाद हमने दो फंदे बना लिए फिर हम एक के दो और तो चौथ्य पिन हम एक का दो करें है कि प्रेश तीन के दो मैं खुढ़ी का दें करेंगे और लास वाले हम दो फंदे चीदे cheer बाने घुझोन स्टेट हम बनाएंगे अब इसमें फंदने बढ़ाएंगे और जो नेक्स इसके बाएंगे बोलने स्टेट इसमें बना है यह लोय की डिएगे बोने दिखाते हैं किया लोय दो लिले में 20 सुवी स्में सीधी सब्सक्राइब यहां पेङल आ Lah react कि मटिक बनाए थी अम को किनारे पर बॉडर जाए ह्आना है इसल swoją हम यहां पर सीधी आधी ही आ कि इसलिए हमें सीधी बना दी लास्ट का उल्टा बना दी है अब हम यहां पर यलो कलर का धागा जो है उसको काट दी अब हम यहां पंदे घटाएंगे एक लाइन हमने उट्टी डाल दी अब और बनाएंगे तो ज्यादा लंबी हो जाएगी हमारी जो टोपी है इसके लिए हम एक ही लाइन बॉर्डर का बनाया है अब हम इस तरह यह वाला जो थागा हमने काट रहे हैं पहला पंदा हम ऐसे पल और शुनदे कर दें ऊट इससमय हमने फंदे है इसके पार शूंदे टाइथ ही घटा सब्सक्राइक करें इसको एख सिलाइक लिए हम ही यहां पे एक लिए रूखे कर लिया है इस यहां पर पहले इचा से स्तांका क्वाल लगा ने इसकी कर्दका देंगे स्लाइ अब मुल homogeneous को हमें दों नहीं लेंगे लेंगे सिंगर सिंगर लेगे इस तरह इदर से लेगे और इदर से लेगे इसको बराबर पकड़ के रखेंगे और यहां भी बराबर लेगे इस तरह यह हमने मादी जो कैप है करनाजी की टोपी जो है तेयार हो इस तरह उनकी टोपी तेयार हो अब हम इसको तोड़ेंगे काटेंगे नहीं अब हम यहां पर पीले धागे से अब हम इंके ऊपर पॉंपम बनाएंगे इस तरह हम काफी लपेट लेगे हाथ बहुत जागा टाइट करके निगे लपेटेंगे आप किसे हाथ पर लपेट लेए इस तरह किसी हाथ चीज पर लपेट लें तरह हम यहां से इसको इस तरह से इस बात देंगे इस तरह इसको अच्छे से हम गाट लगा देंगे ताकि हमारी पॉंपो फुले इस तरह ही हमारे पास अब हम इस तरह से यहां से यहां पर सिला था थोड़ा से एक टांका हम यहां से खोल देंगे और यहां पर हम यह जो पॉंपो है इसको हम इस तरह इसके अंदर से निकालेगे तो क्रोशे से डाल के इस तरह से हम अंदर की साइड में इसको खेंच लेगे कि यहां पर हमने जोइंट किया था वहां पर इसको इस तरह है कि यहां पर यहां पर दागा सिला है इसको हम यहां पर इसके साथ में हम अच्छे से सिलाइगे यहां इसको पुड़ा साव कर लेंगे और अंदर की साइड में अच्छे से इसको इस तरह करके तुख यहां के सिलदेंगे ता कि यह हमारा पोंपों कि बने अच्छे से हम अंदर में पका कर देंगे यहां से इस तरह से होगे अब हम क्या करेंगे जितना हमको रखना है उतना पहले तो हम इसको इस तरह केंची से काटें इस तरह ही हमारे पास अब हम तो जितना लंबा रखना है उतना रखें इस तरह से हम जितना हमारे पास एक्स्ट्रा है उसको हम सारा काटके एक जैसा उपर से कर लिए इस तरह से यह हमारी काना जी की टोपी तेयार हो यह हमारी द्रेस तेयार हो गई है अब हम द्रेस के लिए बेल्ट बनाएंगे बेल्ट हम गरीन कलर की बनाएंगे बेल्ट में हम सब चेन ही बनाएंगे और तो कुछ कोई ज़रूरत है नहीं है इस तरह हम यहां पर चेन बना लेंगे चेन बना लें फिर दिखाते आपको अब बेल्ट के बनाने के लिए हम इस तरह नाप लेंगे थोड़ी बड़ी भी बनाएंगे ताकि जो गो है हम अच्छे से बनासे को इस तरह से इतना हुआ है दबलो होगे थोड़ा अंदर डालने से भी कम हो जाती है चेलिए अब यहा अब हम यहां से डालनी शुरू करेंगे इस तरह करोश्रीर में डालेंगे और इस तरह से जहां हमने यह देखिए जहां हमने यह चोली बनाई थी उठाइए वहीं से हम इसको यहां से हम डालेंगे सब्सक्राइब से थोड़ा थोड़ा इस तरह दाल को चली बैल्ट डालके फिर आपको दिखाते हैं देखे कि अब यहां इनकी बैल्ट भी बना दी जब आप चाहें जितना चाहें आप टाइट कर सकते हैं और हमने यहां मूती लगा दें देखने में भी सुंदर लगते हैं इस तरह से इनकी देश देखेंगे तियार हो यह इनका तोपी तो आशा है आप लोगों को अच्छी लगे होगे आप हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और वैल आइक उन दबादें तांकि हमा और चलते हैं फिर अगली वीडियो के साथ मिलें ठीके फ्रेंड मारी डैस कंप्लीट होगे यहां पे हमने डोली भी डाल दी है ताकि आप कमरे में जितना टाइट करना चाहें उतना टाइट कर सकते हैं तो यह अपना टोपी के ऊपर हमने पॉंपा लगा दिए लिखे कितनी स प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें तो चले फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ कर तो जैसरी किशनर रादे रादे थैंक्स पर वाचिए